दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Nawab Shafat Ali Khan की बुक avni, उसका सेकंड चैप्टर है द हंटर्स एंड हंटेड। अब इसमें नवाब साहब बोलते हैं कि सबसे पहले एक सवाल आपके मन में आएगा कि मैं ही क्यों, मुझे ही क्यों बुलाया गया avni tigress की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, और जो यवतमाल डिस्ट्रिक्ट था, जो अथॉरिटीज थी, उनकी मदद करने के लिए। क्योंकि अब शिकार कथाएं खत्म हो चुकी हैं, शिकारी भी खत्म हो चुके हैं, ना तो कहीं शिकारी हैं। जिम कॉर्बेट और एंडरसन की कहानियां अब उनकी किताबों में ही हैं। तो यही वजह थी कि मुझे बुलाया गया, क्योंकि मैं आखिरी ऑप्शन बचा था फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लिए, और जब उनके सारे ऑप्शंस खत्म हो गए तब उन्होंने मुझे बुलाया। अब मेरे पैटर्नल ग्रैंडफादर नवाब सुल्तान अली खान बहादुर ऑनरेरी एलिफेंट किलर थे ब्रिटिश इंडिया के टाइम पर, और मेरे पिताजी नवाब अरशद अली खान उस टाइम पे बड़े हुए जब इंडिया में Tiger के कंजर्वेशन की ज़रूरत महसूस की जा रही थी, और उन्होंने मेरे अंदर वो वैल्यूज़ डाली कि Tiger की और जानवरों की रक्षा और जंगल की रक्षा होनी चाहिए। मैं जब बड़ा हुआ तो ये सीखते हुए बड़ा हुआ कि राइफल कैसे चलाई जाती है, और बाद में मुझे गोल्ड मेडल मिला नेशनल गेम्स में 1968 में, और उस वक्त मेरी उम्र थी केवल 12 साल। मैंने हमेशा से कंजर्वेशन, जो फॉरेस्ट का कंजर्वेशन है, वो जो करने की बात की, वो हमेशा लोकल प्रैक्टिसेस से करने की हिमायत की है, क्योंकि पूरे विश्व में जब फॉरेस्ट का कंजर्वेशन किया जाता है तो उसमें जो लोकल वहाँ के रहने वाले हैं उनका भला करना बहुत ज़रूरी है। अब नवाब साहब लिखते हैं कि इनके हिसाब से इंडिया में कंजर्वेशन अभी उस लेवल का नहीं किया गया है जिस लेवल का किया जाना चाहिए लोकल लोगों की मदद के लिए। अब इनका मानना है कि जो शिकारी है वो फॉरेस्ट के कंजर्वेशन का बहुत अच्छा नॉलेज रखता है, उसको पता है ग्रास रूट लेवल का जंगल उसको पता होता है कौन सा जानवर कब कैसा बिहेव करेगा, कौन सा प्लांट क्या है, एक एक चप्पा चप्पा जंगल का शिकारी को पता होता है। नवाब साहब बोलते हैं कि मेरा बेटा असगर, उसने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को रिप्रेजेंट किया है इंटर स्टेट शूटिंग में, और उसने एक्टिव पार्ट लिया था टी वन यानी avni का जो रेस्क्यू प्रोजेक्ट था उसका वो इंपॉर्टेंट पार्ट था। उनके बेटे को रिनाउंड शॉट नाम का अवार्ड मिला था जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दिया था।
as a privilege sharp shooter. वो कई गवर्नमेंट की तरफ से ऑथराइज शूटर है, जो नील गाय फसलों को नुकसान करती हैं, इस तरह के जानवर जो इंसानों को नुकसान करते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से अलाउड होता है या उनको अपॉइंट किया जाता है परेशान करने वाले जानवर को ख़त्म करने के लिए। और असगर जो कि गोली मारने की जगह ट्रैंकुलाइज करने की वकालत करते हैं, वो मेरी टीम का पार्ट थे इस avni के प्रोजेक्ट में। मेरे पास वाइल्ड लाइफ का बहुत ज़्यादा नॉलेज वहाँ से है जहाँ मैं रहता हूँ। मैं 25 साल पहले हैदराबाद से मासिनगुड़ी शिफ्ट हो गया था। मासिनगुड़ी कैपिटल था वायनाड की, और जो कि बसा हुआ है नीलगिरी की पहाड़ियों में। ये बहुत सारी फसल उगाता था ये एरिया, लेकिन 1970-71 में ब्रिटिशर्स और टीपू सुल्तान के बीच में जो युद्ध हुआ, उससे यहाँ का खेती किसानी तबाह हो गई। रही सही कसर 1878 और 79 के अकाल ने पूरी कर दी। जब मैं यहाँ पे शिफ्ट हुआ था तो मासिनगुड़ी एक बहुत ही छोटा सा हैमलेट, यानी बहुत ही छोटा सा गांव था, छोटी सी आबादी। आज यहाँ पे हॉस्पिटल है, बैंक है, पोस्ट ऑफिस है, यहाँ तक कि टेलीफोन एक्सचेंज भी है। ये कायाकल्प वाइल्ड लाइफ टूरिज्म ने किया है, जो मधुमलाई नेशनल पार्क के लिए किया जाता है। 321 स्क्वायर किलोमीटर का जो नेबरहुड है इस विलेज का, और एक तरफ से लगता है बांदीपुर नेशनल पार्क। केरला का वायनाड ईस्ट में है और सत्यामंगलम वेस्ट में है। और ये जो यहाँ के फॉरेस्ट है, ये घर है 7000 जंगली हाथियों का। एक बार नवाब साहब और उनका बेटा असगर घोड़े पे जा रहे थे, 2011 की बात है। सामने अचानक बहुत ही फुल्ली ग्रोन Tiger बैठा दिखा। इनके घोड़े रुक गए, अपने कान हिलाने लगे, घबराने लगे, लेकिन Tiger बिल्कुल शांति के साथ बैठा था और पूरे ध्यान से इन लोगों को देख रहा था। अब इनको लगा कि इस Tiger में कुछ मिसिंग है। ये बड़े ध्यान से उसको स्कैन कर रहे थे, उसका पिछला हिस्सा, और Tiger उतने ही ध्यान से इनकी तरफ देख रहा था। अब ये धीरे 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 एक गोल घेरा बना के Tiger के पीछे की तरफ गए। बोले जनरली Tiger ऐसा करने पर गुर्राता है या कोई रिएक्शन देता है, लेकिन ये Tiger कोई रिएक्शन नहीं दे रहा था। और जब इन्होंने दूर से देखा तो Tiger के पिछले पैरों में चोट लगी थी और स्किन का हिस्सा लूज था। ऐसा लग रहा था कि उम्र का नतीजा है। ये काफी दूरी के साथ उस Tiger को धीरे धीरे पूरा स्कैन कर रहे थे। असगर अपना घोड़ा लेके जीप और कैमरा लाने चले गए। अब इन्होंने अपनी जीप को एक छोटी सी नदी के पास में पार्क कर दिया, और वो जहां पार्क किया था वही जगह थी जो कि केवल एक ही एंट्री पॉइंट था इस एरिया में आने के लिए। इन्होंने डीएफओ और जो मधुमलाई नेशनल पार्क के फील्ड डायरेक्टर थे उनको कॉल कर दिया था। अब देखते ही देखते आधे एक घंटे में कई सारी गाड़ियां आ गई, ट्रैंकुलाइजर गन आ गई और वो जो घायल Tiger था उसको ट्रैंकुलाइज कर दिया गया और कोयम्बटूर ले जाया गया। अगले दिन सुबह इनको एक इंडियन मेल गौर मिला, जिसको कि गलती से बाइसन बोला जाता है। जहां तक मेरी जानकारी है इंडियन बाइसन बोला जाता है और वो गलती नहीं है, क्योंकि जो बाइसन है वो अमेरिका मिलता है, इंडियन बाइसन गौर को ही बोलते हैं, ये मेरी जानकारी है। उसमें बहुत ही गहरे पंजे के निशान थे और थोड़ी सी स्किन को भी निकाल दिया गया था। अब इन्होंने अंदाजा लगाया कि ये हमला Tiger ने किया है, फेल हो गया है, जाहिर सी बात है, और ये हमला किया गया होगा मधुमलाई फॉरेस्ट में। अब ये Tiger और गौर की बातों ने इनको एक बात याद दिला दी जो इनके साथ काफी समय पहले हुई थी। एक बार इनका आमना सामना हो गया दो Tiger के कब्स से जंगल में, एक प्राइवेट स्टेट में। वो कब्स झाड़ियों में छुप रहे थे और इनको एक tigress झाड़ी में आती हुई दिखी। अब वो कब्स माँ के पास आए, खेले और थोड़ी देर खेलते रहे, फिर वापस उस झाड़ी में चले गए जहां उनका हाइड आउट था। तीनों को नहीं मालूम था नवाब साहब की उपस्थिति के बारे में। अब उसके बाद दो महीनों तक हर एक दिन छोड़ के ये वहां जाते रहे और tigress की ग्रोथ और प्रोग्रेस को देखते रहे। अब जैसे ये Tiger के बच्चे प्राइवेट स्टेट में थे तो ना तो वहां फॉरेस्ट ऑफिसर्स आते थे, ना ही वहां पे टूरिस्ट आते थे। यहाँ पे इन्होंने एक मचान सेटअप किया था और बड़े ही आराम और तसल्ली के साथ उन कब्स को ये देखा करते थे। अब एक दिन ये मॉर्निंग वॉक कर रहे थे तो इन्होंने ढोल यानी Dhole जो जंगली कुत्ते होते हैं उनका झुंड देखा, पैक देखा। अब ये जो कब्स थे ये अपनी रक्षा करने में सक्षम नहीं थे और ये ढोल उसी एरिया के पास मौजूद थे। इससे इनको एक घटना याद आ गई। एक बार ये अपने ग्रैंडफादर के साथ कैंपिंग कर रहे थे ऊटी के फुटहिल्स में, अनाकट्टी बंगलों में। इन्होंने Tiger को एक पेड़ पे चढ़े देखा। दिन के टाइम पे Tiger पेड़ पे चढ़ा हो, बड़ा ही रेयर सीन था। जब इन्होंने जानना चाहा कि क्या वजह है कि Tiger पेड़ पे चढ़ा है, देखा तो पेड़ के नीचे ये जंगली कुत्ते यानी ढोल का ग्रुप था, पैक था, इंतजार कर रहा था कि Tiger कब नीचे उतरे और उसको अपना शिकार बनाए। उस टाइम पे ढोल को मारने पर इनाम मिलता था। तो उसी वक्त मेरे ग्रैंडफादर ने अपनी पॉइंट फोर सिक्स फाइव हॉलैंड और Holland Royal India double rifle से दो ढोल मार दिए और उसकी आवाज से बाकी सारे ढोल भाग गए, लेकिन Tiger फिर भी नीचे नहीं उतरा। ना तो Tiger गुर्रा रहा था, ना ही दहाड़ रहा था। यानी कि जब उसको अपनी जान पे खतरा नजर आया और इन ढोल के ग्रुप से उसका सामना हुआ तो वो हम्बल बन गया था। उसे एहसास हो गया था कि वो सर्वशक्तिमान नहीं है। अब इनके साथ जो शिकारियों की टीम चलती थी उसमें एक था सिद्धा, उसने उन दो ढोल की पूंछ काट ली और एक पूंछ के ऊपर जो पच्चीस रुपए का इनाम था, उसको लेने के लिए वो पहुँच गया फॉरेस्ट ऑफ़िस में। वो ऑफ़िस था नीलगिरी और ऊटी गेम एसोसिएशन। ये पच्चीस रुपए 1970 में बड़ा अमाउंट होता था। ये इनाम ब्रिटिश राज में चालू किया गया था, क्योंकि ब्रिटिश अधिकारियों को मालूम था कि ये ढोल Tiger के बच्चों को खा जाते हैं उस वक्त जब वो अंधे होते हैं, यानी पैदा ही हुए होते हैं। Tiger की पॉपुलेशन भी खतरे में आ गई थी जंगली कुत्तों की वजह से। अब जो ये घटना याद आई थी, इसकी वजह से इनको अभी जो ढोल दिखे थे, जहाँ वो कब्ज थे, इनको लगा कि यहाँ पे इनको प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है। लेकिन ढोल्स को मालूम चल चुका था कि वो कब्ज कहाँ छुपे हैं। लेकिन अब मैं उनको गोली नहीं मार सकता था, क्योंकि 1972 में ढोल को मारने पर प्रतिबंध लग गया था। अब वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत उसी तरह से प्रोटेक्टेड थे जैसे दूसरे जानवर। और कुछ दिनों बाद इनको मालूम चला कि ढोल्स को कब्स मिल गए उस टाइम पे जब टाइग्रेस शिकार करने गई थी। अब उनको वहाँ पर कब्स की जगह उनकी खाल के टुकड़े और बालों के टुकड़े मिले। उसके बाद टाइग्रेस वहाँ पर नहीं दिखी। एक महीने के बाद Tiger के कब्स की खोपड़ी और उनकी हड्डियों के टुकड़े ढोल की गुफाओं के पास में मिले। मेरा शिकारी कैरियर जो जानवर फ़सलों को नुकसान पहुंचाते थे, उन पर केंद्रित था, उनके लिए डेडिकेटेड था और या फिर मैन ईटर्स के लिए था। और जब मुझे उसके लिए स्पेसिफिक ऑर्डर मिलता था अथॉरिटीज़ के द्वारा, और जैसा कि मैंने पहले कहा कि अथॉरिटीज़ मुझे तब बुलाते थे जब उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता था। 1976 में मुझे मैसूर के डीएफओ ने बुलाया एक रोग एलिफेंट को मारने के लिए, जो कि 12 आदमियों की जान ले चुका था। मेरी उम्र केवल 20 साल की थी और मैं बहुत नर्वस था उस हाथी को मारते वक्त, लेकिन मैंने अपनी नर्व्स को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। और यहाँ मैं खुशी के साथ अपने पाठकों को बताना चाहता हूँ कि मैंने 40 साल के अपने कैरियर में कभी भी गलती से दूसरे जानवर को नहीं मारा, उसी को मारा जिसको मारने के लिए गोली निकली थी। और मेरा ये इतिहास दाग रहित है। हर वक्त जब मैंने जानवर मारे, उसके बाद आदमियों की किलिंग बंद हो गई। इसका मतलब है कि मैंने गलत जानवर नहीं मारे थे। जो मैन ईटर या मैन किलर थे, उनको ही मारा था। मेरे आलोचक ये बोलते हैं कि मैं ब्रिटिश एरिया का कॉलोनियल नेचर का आदमी हूँ, जो हर हिलती डुलती चीज़ को गोली मारना चाहता है। मैं उनको बताना चाहता हूँ कि मेरा जो नॉलेज है, वो लोकल जंगल के लोग, महावत, फॉरेस्ट में जो जाने वाले लोग, लकड़ी बीनने वाले, जो वहाँ की ट्राइब्स है, उनसे मैंने जानकारी इकट्ठा की है। और मैं बहुत ही धन्यवाद देता हूँ उनको ये जानकारी मुझसे शेयर करने के लिए। मेरे दोस्त हैं बहुत सारे वेटनरी डॉक्टर्स, फॉरेस्ट ऑफिसर्स, जिनके साथ मैंने अपने बहुत सारे वाइल्ड एनकाउंटर शेयर किए हैं। और इस वजह से कई बार मैं परंपरागत तरीकों के खिलाफ जाके काम करता हूँ। जून 1991 में मेरे पास टेलीग्राम आया मध्य प्रदेश से चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन का। एक Tiger मैनपुरी एरिया जो कि रायपुर में था, जो आजकल छत्तीसगढ़ की राजधानी है, लेकिन उस वक्त मध्य प्रदेश में था, वहां पर एक Tiger मैन ईटर बन गया था। अब जब इन्होंने मैनपुरी के फॉरेस्ट देखे तो बहुत सारे सैकड़ों वाइल्ड लाइफ के बीच में रहने वाले लोगों का घर था और उनमें से बहुत सारों को मैन ईटर Tiger मार चुका था। लेकिन आवागमन के साधन नहीं थे, संचार साधन नहीं थे, तो कितने लोग मारे गए इसकी सूचना भी पूरी तरह से नहीं दी जा सकी थी। और जैसा कि डीएफओ ने बताया कि एक बूढ़ा शेर है जो ये वारदात कर रहा है। अगले दिन सांबर डियर की एक नेचुरल किल की गई और फॉरेस्ट ऑफिसर्स ने बताया कि यह कार्रवाई उस मैन ईटर ने ही की है। पग मार्क भी बता रहे थे कि इस सांबर को एक बड़े पग मार्क वाले मेल Tiger ने मारा है। अब इन्होंने डिसाइड किया ये मचान पर बैठेंगे। जल्दी जल्दी में 5:45 पर मचान तैयार किया गया। रात भर Tiger नहीं आया, लेकिन सुबह सुबह हो रही थी और एक जो अलार्म कॉल आई उससे पता चल गया कि कोई मांसाहारी जानवर आ रहा है। एक फॉरेस्ट गार्ड जो इनके साथ मचान पर बैठा था, डर के मारे कांपने लगा इतनी जोर से कि उसके पेट की आवाज ये सुन पा रहे थे। इनके दिल से आवाज आ रही थी कि ये मैन ईटर नहीं है, क्योंकि वो दिन के इस टाइम पे खुलेआम नहीं आएगा। और जैसा इनकी इंस्टिंक्ट थी कि वो जो जानवर आ रहा था वो वो Tiger नहीं था, tigress थी और 20 मीटर दूर पड़े हुए सांबर को खा रही थी। अब जब वो ये Tiger नहीं था जिसको मारने के लिए बैठे थे, तो ये उसको खाते हुए देखते रहे। फॉरेस्ट गार्ड ने बोला कि गोली मारिए, लेकिन मैंने मना कर दिया। अब वो गुस्सा हो गया, लेकिन मेरा रिस्पॉन्स था एक स्माइल। अब उसने प्रार्थना करने के लिए अपनी आंखें बंद कर ली और tigress आराम से अपना भोजन करती रही। जैसा कि मैंने पहले कहा है कि मुझे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग बार बार बुलाते हैं और तब बुलाते हैं जब उनके सारे उपाय खत्म हो जाते हैं। अब मार्च 2017 की बात है, मुझे बिहार के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने बुलाया जब एक हाथी लोगों को मार रहा था। हाथी, जंगली हाथी भी वो स्पीशीज है जो कि ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। एक आरटीआई के अकॉर्डिंग 2009 से लेके 2021 के बीच में 5000 से ज़्यादा लोग जंगली हाथियों द्वारा इंडिया में मारे गए हैं और सरकार ने 130 करोड़ रुपए एज ए मुआवजा दिए हैं। चार सौ छियासठ करोड़ रुपए दिए हैं फसल के मुआवजे के रूप में। चौसठ Tiger को इस पीरियड के दौरान जहर दे दिया गया और 169 टाइगरों का शिकार कर लिया गया। 1987 में भारत में 15,700 जंगली हाथी थे और आज की डेट में 31,000 है। और मेरा अंदाजा है कि 2030 तक ये हाथी बढ़ के हो जाएंगे 45,000 और ये संख्या जंगल की कैपेसिटी से बहुत ज़्यादा होगी और उस वक्त human animal conflict alarming level तक पहुंच जाएगा। अब इस बारे में कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है कि अथॉरिटीज हाथियों को किस तरह से मैनेज कर रहे हैं। बहुत सारे सवालों का जवाब नहीं मिल रहा है। अब इस मोटी चर्बी वाले जानवर के लिए पर्याप्त पत्ते कहां से आएंगे और एक जो रेशियो होता है लैंड टू एनिमल का, वो कैसे मेंटेन होगा, और वो जो स्थिति पैदा होगी हाथियों की वजह से, जिसकी वजह से तनाव फैल जाएगा, उसका कैसे रोकथाम होगा, जैसे कि Tiger की वजह से तनाव फैल गया, इसका भी कोई जवाब नहीं मिला है। दोस्तों ये चैप्टर यहाँ खत्म हुआ। अगला चैप्टर होगा द रोग एलिफेंट। तो दोस्तों अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, वंदे मातरम।